हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने भी Amazon Pay Later एक्टिवेट करके रखा है और आपके Amazon Pay Later पे भी ऐसा नोटिफिकेशन शो करता है जहां लिखा है eligible for higher credit to upgrade your total approved credit to this amount. इसका मतलब यह है कि फ्रेंड्स, आप चाहो तो आपका जो क्रेडिट लिमिट मिला है उसे आप इंक्रीज कर पाओगे इतने अमाउंट तक। जैसे मेरे यहाँ पे थर्टी थाउजेंड दिया गया है, तो मैं चाहूँ तो अपना जो क्रेडिट लिमिट है उसे मैं इंक्रीज करके थर्टी थाउजेंड तक लिमिट कर पाऊँगा। हो सकता है आपके वहाँ पे कम अमाउंट यहाँ पे शो कर रहा होगा या फिर इससे ज़्यादा भी शो कर सकता है। तो जो भी आपके वहाँ पे शो करेगा उस अमाउंट तक आप अपना जो क्रेडिट लिमिट है उसे इंक्रीज कर पाओगे। मेरे केस में फ्रेंड्स, मुझे Amazon Pay Later एक्टिवेट करने पर पहली बार मुझे सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लिमिट मिला है, जो यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे मैंने टोटल जो है ग्यारह सौ पचास रुपये भी यूज़ कर लिया है। और अभी मेरे Amazon Pay Later पे अवेलेबल क्रेडिट है six thousand three hundred fifty rupees, जिसे मैं चाहूँ तो यूज़ कर सकता हूँ। मतलब इसके थ्रू मैं कोई भी शॉपिंग वगैरह कर पाऊँगा Amazon ऐप से। आप बात करते हैं कैसे आपका जो Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट है उसे आप इंक्रीज कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे वीडियोस दिया गया है जहां पे बोला गया है कि आप चाहो तो खुद से ही आपका जो Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट है उसे आप इंक्रीज कर सकते हो। उसके लिए आपको Amazon Pay Later के कस्टमर केयर से बात करना होता है। आप इनके कस्टमर सर्विस से बोलेंगे कि आप अपना जो Amazon Pay Later है उसका क्रेडिट लिमिट इंक्रीज करना चाहते हो, तो वो आपका Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट इंक्रीज करने के लिए आपके अकाउंट पे इस तरह का जो है नोटिफिकेशन एनेबल कर देंगे बोल के। लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो है ये हम खुद से इंक्रीज नहीं कर पाते हैं। ये जो है ये टोटली Amazon Pay Later के ऊपर ही डिपेंड करता है। जब आपको पहली बार Amazon Pay Later पे क्रेडिट लिमिट मिलेगा, उसके बाद आप उस क्रेडिट लिमिट को यूज़ करोगे, उसके बाद आपके Amazon Pay Later में ऑटोमेटिक जो है इस तरह का नोटिफिकेशन आ जाएगा जहां लिखा रहेगा एलिजिबल फॉर हायर क्रेडिट। तो इसके बाद जाके आप अपने क्रेडिट लिमिट को यहाँ पे इंक्रीज कर पाओगे। तो यहाँ मुझे जो क्रेडिट लिमिट मिला है फ्रेंड्स, इसे मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ नीचे जाएंगे तो यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स दिखाई देगा, तो मैं यहाँ ट्रांजेक्शन्स पे दिखा देता हूँ मैंने अपने क्रेडिट लिमिट को कितने बार यूज़ किया है। तो यहाँ मैंने पहली बार इसे यूज़ किया था 25 जुलाई 2023 को। यहाँ मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने ओनली वन सिक्सटी फोर रुपीज़ का प्रोडक्ट बाई किया था और ये मैं नेक्स्ट मंथ को ही पे कर दिया था, क्योंकि Amazon Pay Later का जो रूल है उसमें आप जिस महीने को कोई भी शॉपिंग वगैरह करेंगे Amazon Pay Later के थ्रू, उसका जो नेक्स्ट मंथ होगा उसके पाँच तारीख के अंदर आपका जो आपका जो बिल होगा उसे आपको पे करना होगा। और इसके बाद मैंने थर्ड अक्टूबर को एक ट्रांजेक्शन किया है, यहाँ मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ भी मैंने only five hundred forty eight rupees का ट्रांजेक्शन किया था। और इसके बाद मैंने।
टेन मार्च को एक ट्रांजेक्शन किया है फिर से, तो यहाँ पे मैंने वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड समथिंग का ट्रांजेक्शन किया था। तो यहाँ मैंने खाली तीन ही ट्रांजेक्शन किया है अपने Amazon Pay Later में, फिर भी मुझे यहाँ पे जो है अपना जो क्रेडिट लिमिट है उसे increase करने का नोटिफिकेशन यहाँ पे दे दिया गया है। तो आपके केस में भी ऐसे ही ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपको यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है। आप खुद से ही कस्टमर केयर पे कॉल करके या फिर कोई दूसरा प्रोसेस यूज़ करके आप अपने क्रेडिट लिमिट को increase नहीं कर पाओगे। तो यहाँ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे आप अपने क्रेडिट लिमिट को यहाँ पे increase कर सकते हो। तो सबसे पहले हम अपने मोबाइल पे Amazon एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ मिडिल में आपको दिखाई देगा Amazon Pay, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Amazon Pay का जो इंटरफेस है वो निकल कर आ जाएगा आपके सामने। यहाँ ऊपर आपको Amazon Pay यूपीआई दिखाई देगा। इसके बाद Amazon Pay बैलेंस दिखाई देगा, आपके Amazon Pay वॉलेट पे कितना बैलेंस है वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद इसे आप लेफ्ट की ओर स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको Amazon Pay Later का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे ये पेज निकल कर आएगा, यहीं पे आपको दिखाई देगा। अगर आप Amazon Pay Later credit limit increase करने के लिए एलिजिबल होंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से नोटिफिकेशन दिखाई देगा अपना जो क्रेडिट लिमिट है उसे increase करने के लिए। तो यहाँ increase करने के लिए यहाँ लिखा है to upgrade your total approved credit to this amount. यहाँ मुझे थर्टी थाउजेंड का लिमिट दिया गया है। तो चलिए देखते हैं इसे एक्टिवेट करने के बाद सच में मुझे थर्टी थाउजेंड का लिमिट मिलता है या फिर नहीं। अभी जो है मेरे Amazon Pay Later पे सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लिमिट मिला है मुझे, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ हम अपना क्रेडिट लिमिट increase करने के लिए यहाँ क्लिक here पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक ही क्लिक में मेरा जो क्रेडिट लिमिट है वो यहाँ पे increase हो गया है। यहाँ पे लिखा आ गया है your total approved credit is successfully upgraded to thirty thousand और यहाँ नीचे भी लिखा आ गया है टोटल अप्रूव्ड क्रेडिट थर्टी थाउजेंड। और यहाँ पे मैंने जो यूज़ किया था पहले वो अमाउंट यहाँ पे दिखा रहा है इलेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। और इसके बाद मेरे Amazon Pay Later में अवेलेबल क्रेडिट है twenty eight thousand eight hundred fifty rupees. तो यहाँ पे आपने देखा बस एक ही क्लिक में मेरा जो Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट है वो यहाँ पे increase हो गया है। और यहाँ पे मुझे और एक एरो शो कर रहा है जहाँ लिखा है your last attempt was unsuccessful, complete your video KYC to continue using Amazon Pay Later. यहाँ मुझे बताया जा रहा है कि मेरा जो Amazon Pay Later का अकाउंट है उसका केवाईसी कंप्लीट करने के लिए, तो अगर आपके वहाँ भी Amazon Pay Later का केवाईसी करने के लिए बताया जा रहा है तो Amazon Pay Later का केवाईसी कैसे कंप्लीट करते हैं इसके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूंगा आगे। फिलहाल मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताया कैसे हम अपने Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट increase कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं बैक जाके भी आपको दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ मैं फिर से Amazon Pay Later पर क्लिक करता हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो क्रेडिट लिमिट है वो अभी थर्टी थाउजेंड हो गया है, लेकिन पहले यहाँ पे सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का क्रेडिट लिमिट शो कर रहा था, क्योंकि मुझे पहली बार जो है Amazon Pay Later में सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लिमिट मिला था, लेकिन अभी जो है वो लिमिट increase होके यहाँ पे थर्टी थाउजेंड दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स, आपने इस वीडियो में देखा कैसे हम अपने Amazon Pay Later का क्रेडिट लिमिट increase कर सकते हैं एक ही क्लिक में। I hope हमारे वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।